उत्तर प्रदेश के अयोध्या में ram mandir की भव्यता का साक्षी पूरा विश्व बनेगा जब 22 जनवरी को रामलला मंदिर में विराजमान होंगे। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ एक ऐसे शख्स जुड़े हैं जो पहले दिन जब नींव रखा गया था, ना केवल नींव, जब ये बातें, ये मुद्दा चर्चा में थी तब से जुड़े हैं और आज तक जब इस भव्य मंदिर का निर्माण से लेकर अब ये काम बिल्कुल अंतिम चरम पर है तब तक हमारे इससे जुड़े हुए हैं। तो हमारे साथ बातचीत करने के लिए अयोध्या से सांसद लल्लू सिंह जी हैं। सर, पहला सवाल आपसे यही बनता है कि आप इस पूरे मंदिर के निर्माण कार्य में बिल्कुल शुरुआती चरम से जुड़े हैं और आज ये कार्य पूरा अंतिम चरम पर है, तो कैसे देखते हैं इस पूरे काम को, इस भव्यता को, इस खूबसूरती को?
हम इस आंदोलन जो राम जन्मभूमि का शुरू हुआ उसका उससे भी पहले दिन से जुड़े हैं। और जब आंदोलन शुरू हुआ तब से हम लोगों के मन में विश्वास था कि भगवान राम लला का भव्य मंदिर बनेगा। और 2014 में जब सरकार बनी, मोदी जी इस देश के प्रधानमंत्री हुए, तो विश्वास हो गया कि अब समय आ गया। और हम लोगों ने तुरंत ही उस पर अयोध्या का विकास कैसे हो, अयोध्या के इंफ्रास्ट्रक्चर के बड़े-बड़े काम कैसे हों, उसकी तैयारी हम लोगों ने शुरू कर दी। और 15 में, 16 में, 17 में जितने यहाँ रेलवे लाइन के काम हैं, अयोध्या स्टेशन काम है, मेडिकल कॉलेज है, अयोध्या से दूसरे जनपदों से अयोध्या आने वाली सड़कें हैं, उनको फोर लेन में तब्दील कराना, चौरासी कोसी परिक्रमा है, और 14 से ही जुलाई से हवाई अड्डे के लिए प्रयास करना, क्योंकि हम लोगों के मन में भाव था कि जब मंदिर बनना शुरू होगा तो उस समय तक ये सारे काम पूरे हो जाने चाहिए, और उसी दृष्टि से हम लोग लगे थे। 17 में ही अयोध्या स्टेशन मोदी जी के नेतृत्व में, मार्गदर्शन में जो सरकार चल रही है, अयोध्या का स्टेशन, रेलवे लाइन का दोहरीकरण, मेडिकल कॉलेज की स्थापना, अयोध्या से रायबरेली रोड को फोर लेन में तब्दील कर, होना करना, अयोध्या से सुल्तानपुर तक राष्ट्रीय महामार्ग का निर्माण और अयोध्या से अकबरपुर बसखारी तक फोर लेन, उसको अब भविष्य में विंध्यवासिनी तक उसको फोर लेन बनाया जा रहा और जनकपुर तक भी राष्ट्रीय महामार्ग के रूप में सड़क का निर्माण किया जा रहा।
कुल मिलाकर के मोदी जी की जो सोच है, जो उनकी इच्छा है कि अयोध्या को इस देश दुनिया का सुंदरतम नगर बनाया जाए, और उसी दृष्टि से अयोध्या में रामपथ, धर्मपथ, अयोध्या में आने जाने वाले यात्रियों को कोई कठिनाई ना हो, यहाँ ट्रैफिक ट्रैफिक व्यवस्था दुरुस्त रहे, इसलिए आठ आठ आरओबी रेलवे लाइन पर उसका निर्माण हो रहा है। रामपथ से लेकर के राम जन्मभूमि तक चौड़ी और सुंदर सड़क बनाई जा रही है। कुल मिलाकर अयोध्या के अंदर और अयोध्या की सारी बाहर जितनी भी सड़कें हैं सबका चौड़ीकरण हो रहा है, सुंदर सड़कें बन रही है। अयोध्या के चारों तरफ गेट बन रहे हैं, भव्य द्वार बन रहे हैं, जहां पर यात्रियों को रुकने की भी सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। और सूर्यकुंड अयोध्या का और गुप्तार घाट, जहां कहा जाता है प्रभु श्री राम ने जल समाधि ली थी, उसका भी सौंदर्यीकरण हुआ, सारे कुंडों का सौंदर्यीकरण हो रहा है। आने वाले समय में सारे मंदिरों का एक, एक सुंदर स्वरूप दिया जा रहा है और एक ही रंग में सारे मंदिर यहाँ के रंगे जा रहे हैं, बनाए जा रहे हैं। कुल मिलाकर के अयोध्या फिर से अपना पुरातन अस्तित्व प्राप्त कर सके, आध्यात्मिक दृष्टि से, सांस्कृतिक दृष्टि से, वैराग्य की नगरी है अयोध्या उस दृष्टि से, और पर्यटन की भी दृष्टि से अयोध्या का विकास हो रहा। चौरासी कोसी परिक्रमा जो अयोध्या की है, जिस पर डेढ़ सौ पौराणिक धार्मिक स्थल हैं, लगभग पचास के आसपास ऋषि मुनियों की जन्मस्थली है। जो पुराणों में, वेद में जिन ऋषि मुनियों का नाम है, वो सारे ऋषि मुनि और इस चौरासी कोसी परिक्रमा के आसपास हैं। उस पथ का भी निर्माण भारत सरकार कर रही है। लगभग जो है वह आठ हजार करोड़ रुपए की परियोजना है। तो अयोध्या को जो सुंदर नगर बनाने का, सुंदरतम नगर बनाने की जो सोच है, वह माननीय मोदी जी की है। उनके मार्गदर्शन में यह काम हो रहा। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पूज्य योगी आदित्यनाथ जी भी निरंतर उनके ही मार्गदर्शन में उनके जो, उनकी जो सोच है उस प्रकार से अयोध्या को सुंदर बनाने में लगे हुए हैं।
सर, मंदिर के साथ साथ पूरा जो शहर है वो बदल रहा है। अयोध्या एक आम शहर से एक ऐसा शहर बनने जा रहा है जिसको देखने के लिए, जिस जहाँ दर्शन पे आने के लिए पूरा विश्व और ना पूरा देश तैयार है, पूरा देश यहाँ पर आना चाहता है, दर्शन करना चाहता है। तो ऐसे में अयोध्या का जो बदलाव है, ये जो पूरा टायर वन सिटी के तौर पर अभी सड़कें बन रही है, आपने बताया क्या कुछ बदलाव आ रहा है, लोगों को नए रोजगार का सृजन हो रहा है, रोजगार मिल रहा है, तो आप इसी जन्मभूमि में, आप, आपका जन्मभूमि है, तो इसको आप कैसे देखते हैं, क्या कुछ इस पर आप महसूस करते हैं?
हम लोगों की तो जो सोच और समझ थी पहले से ही थी, कम से कम कि अयोध्या जो है, प्रभु श्री राम का जो मंदिर है, वह दुनिया के मंदिरों का मंदिर बन रहा और अयोध्या का भव्य राम का मंदिर जो है, यह दुनिया का एक सबसे बड़ा केंद्र, धार्मिक केंद्र बनने वाला है, जहां जन और धन की दृष्टि से दुनिया के सबसे बड़े स्थान के रूप में यह स्थान बनेगा। यहाँ दो लाख तीन लाख श्रद्धालु प्रतिदिन आने वाले हैं और उसी दृष्टि से प्रशासन और ट्रस्ट और यहाँ की जनता भी आने वालों का ठीक से स्वागत हो सके, अयोध्या स्वच्छ रहे, इस दृष्टि से सब लोग मिलकर के उसको बनाने का काम कर रहे हैं। जहाँ तक रोजगार की बात है, माननीय प्रधानमंत्री जी का भी मानना, हम सारे लोगों का भी मानना कि भव्य राम के मंदिर बनने के उपरांत पूर्वी उत्तर प्रदेश के पूरे काया पलट जाएगी, पूरे पूर्वी उत्तर प्रदेश में रोजगार मिलेगा। चौरासी कोसी परिक्रमा पांच जनपदों से होकर गुजरती है। जब हम उस पर पूरी दुनिया और देश को घुमाएंगे तो स्वाभाविक रूप से लाखों लोगों को उस पर रोजगार मिलेगा। कोई फूल माला बेचेगा, कोई फोटो बेचेगा, कोई चाय की दुकान करेगा, कोई ढाबा करेगा। इसी प्रकार से बहुत सारे रोजगार वहाँ पर उपलब्ध होंगे।
सर, एक बहुत बड़ा सवाल जो इस वक्त है, 22 जनवरी को जब प्राण प्रतिष्ठा होगी ram mandir में, राम जी रामलला वहाँ विराजमान होंगे, तब सिक्योरिटी, क्योंकि कई बड़े गणमान्य हस्ती यहाँ पर पहुँचेंगे, प्रधानमंत्री यहाँ पर पहुँचेंगे, तो ऐसे में सिक्योरिटी एक बहुत बड़ा मुद्दा रहेगा। तो उस पर किस तरीके से सिक्योरिटी का जो पूरा जीमा है आप लोगों ने उठाया और क्या कुछ तैयारियां होंगी उस दिन, खासकर को 22 जनवरी को लेकर?
देखिए, हम सब, हम लोग प्रशासन और हम सब मिल करके यहाँ की सुरक्षा की भी चिंता कर रहे हैं और यहाँ पर जो श्रद्धालु आने वाले हैं वह भी व्यवस्थित आ सकें, उनको आने की सुविधा ठीक से मिल सके, उनको यहाँ रहने की सुविधा ठीक से मिल सके, उनको भोजन प्रसाद मिल सके, इसकी भी साथ साथ सारे लोग मिलकर के चिंता कर रहे हैं। देश के बहुत सारे उद्योगपति, बहुत सारे सामाजिक संस्थाएं यहाँ पर तेईस जनवरी से जगह जगह पर भंडारा चलाएंगी, लोगों को प्रसाद देने का काम करेंगे। इसी प्रकार रेलवे विभाग जो है वह जो है पूरे देश से लोगों को सुविधापूर्वक आ सके, सैकड़ों ट्रेनें चलाने वाला। अयोध्या स्टेशन के साथ साथ रामघाट हाल्ट स्टेशन उसका भी निर्माण हो रहा है। अयोध्या कैंट जो है उसका भी भविष्य में 22 जनवरी के बाद इसका भी निर्माण शुरू हो जाएगा। यहाँ तीनों स्टेशनों पर मिला करके कई हजार लोगों को, कई हजार श्रद्धालुओं को, यात्रियों को रोकने की व्यवस्था रेलवे विभाग कर रहा है। और उसी के साथ साथ दो और स्टेशन है, दर्शन नगर और भरत कुंड। भरत कुंड भरत जी की तपस्या स्थली है। दर्शन नगर में सूर्य कुंड होने के नाते जो भगवान राम के इष्ट देव थे, उस वंश उस वंश के इष्ट देव थे, उसका भी सौंदर्यीकरण हुआ है। बीस करोड़ रुपया दर्शन नगर रेलवे स्टेशन के सौंदर्यीकरण के लिए और विकास के लिए रेल मंत्रालय ने दिया है और 16 करोड़ रुपया भरत कुंड पर दिया है। कुल मिला करके इसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भी का भी निर्माण यहाँ पर शीघ्र शुरू हो जाएगा। अभी चार तारीख को टेंडर उसका हुआ है, खुलने वाला है। हवाई मार्ग, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का फर्स्ट फेज जो बनकर तैयार हो गया है, लगभग सभी कोनों से यहाँ पर जहाज के माध्यम से लोग आ सकें, वायु मार्ग के माध्यम से यह व्यवस्था भी सरकार कर रही है। तो ट्रैफिक जो सुरक्षा की व्यवस्था है उसका खाका पुलिस विभाग के लोग, सुरक्षा कर के अधिकारी सब बना रहे हैं। यहाँ पर आने वाले उनकी सुरक्षा ठीक से हो, उनको कोई असुविधा न हो, कोई कठिनाई न हो, यह उनसे माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी कहा है कि जैसे कुंभ में पुलिस की प्रशंसा हुई थी, किसी ने किसी भी पुलिसकर्मी ने किसी के ऊपर हाथ नहीं उठाया, डंडा नहीं उठाया, वैसे ही अयोध्या में ठीक से सुरक्षा व्यवस्था होनी चाहिए। साथ ही साथ यहाँ की स्वच्छता व्यवस्था, शौचालय, अन्य जो सुविधाएं होती हैं वह नगर विकास विभाग के द्वारा आगे तेजी के साथ बढ़ाया जा रहा है। कुल मिलाकर के जो प्रधानमंत्री जी की सोच है, मोदी जी की सोच है, उनके ही मार्गदर्शन में सारे विकास के काम हो रहे हैं। उसको हम सब लोग मिल करके जिसकी जितनी जिम्मेदारी है उसको करने का प्रयास कर रहे हैं।
सर, 22 तारीख को किन किन लोगों को न्योता दिया गया है, विपक्ष से किन लोगों को बुलाया गया है, साथ ही कौन से ऐसे अभिनेता, फिल्म स्टार्स को भी यहाँ पर न्योता दिया गया? सर, ये सब लोग जानना चाहते हैं, तो आप ये विस्तार से बता दीजिए कि न्योता किन किन लोगों को दिया गया है।
देखिए, मूल जिन मूल रूप से यह काम ट्रस्ट का है, लेकिन जितना हम जानते हैं कि राजनैतिक सभी राजनीतिक दलों के राष्ट्रीय अध्यक्षों को निमंत्रण दिया गया और उसके साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो खिलाड़ी हैं, जो बड़े फिल्म स्टार हैं, इस देश के बहुत सारे जो उद्योगपति हैं, जो सेवा का काम करते हैं, जो देश को आगे बढ़ाने में जिनका योगदान है, इसी प्रकार से बहुत सारे बड़े पत्रकार हैं और बहुत सारे बड़े साहित्यकार हैं। मैंने हर क्षेत्र के जो श्रेष्ठ लोग हैं, बड़े लोग हैं, उनको निमंत्रण देने का काम हुआ है। सूची तो ट्रस्ट बना रही है, उनको निमंत्रण भी सूची दे रही है। सांसद होने के नाते जो हम लोगों का आपस का संपर्क है, उसके नाते हम चूँकि उसमें बहुत दखल भी नहीं देते और न जानना चाहते हैं, क्योंकि हमारा जो काम है हम उसको करने का ज़्यादा प्रयास करते हैं, इसलिए। लेकिन जो हमने सुना है बातचीत से, उसको जितनी जानकारी हम आपको बता रहे हैं।
सर, ये सवाल इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि विपक्ष लगातार ऐसे कई आरोप विपक्ष की तरफ से आए हैं कि जो ट्रस्ट में चुनने का प्रक्रिया की प्रक्रिया है वो कुछ चुनिंदा लोगों को बुलाया जा रहा है। तो ऐसे में क्या कुछ प्रक्रिया है, ट्रस्ट किन लोगों को किस तरीके से आमंत्रित कर रही है, अगर आप ये भी बता पाए।
देखिए, ट्रस्ट ने एक मानक बनाया, जैसे सभी राजनीतिक दलों के राष्ट्रीय अध्यक्ष को बुला रहे, उनके नेता को निमंत्रण जा रहा, तो वो मानक है ट्रस्ट का। अब पचास नेता है तो पचास को थोड़ा बुलाया जाएगा। जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है उनका और जो उस दल का नेता है, जिसको नेता के रूप में जानते हैं लोग, उनको बुलाने का काम ट्रस्ट कर रहा है। विपक्ष चूंकि बौखलाया हुआ, उसके पास कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए वह दुनिया भर की बातचीत करता रहता है। उसके बातचीत करने का कोई ना महत्व है ना कोई असर है। हम लोगों को जो काम करना, हम लोग उस काम को कर रहे हैं।
सर, लालकृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी दो ऐसे नाम हैं जिनको जिनके पास ये ट्रस्ट की तरफ से ही कॉल गया था कि स्वास्थ्य का हवाला देते हुए उनको 22 जनवरी को आने के लिए मना किया गया था, स्वास्थ्य जो है कारण बताया गया था। तो ऐसे में ये एक बड़ी चीज़ है क्योंकि वो बड़े बुजुर्ग हैं, उनका बड़ा योगदान रहा है, तो ऐसे में बड़े बुजुर्गों का को ना बुलाना या उनका ना आना कितना उचित होगा?
ऐसा है कि मना नहीं किया गया, उनको निमंत्रण भी गया है, लेकिन उनको सुझाव दिया है ट्रस्ट ने कि अगर आपके स्वास्थ्य में कठिनाई है होगी कोई आयु के कारण, तो आप वहीं से भगवान की प्राण प्रतिष्ठा को देखें और भगवान को नमन करें। तो स्वाभाविक चीज़ है, परिवार में जो बुजुर्ग होता है उसके स्वास्थ्य की चिंता भी, उसको आ जा नहीं सकता, इसकी भी चिंता भी करने का काम होता, वही कहा गया है और मना किसी को नहीं किया।
ये सर आखिरी सवाल है कि भव्यता के साथ साथ बहुत बड़ी संख्या में श्रद्धालु यहाँ पर आएंगे और ना 22 जनवरी बल्कि उसके बाद ये जो सिलसिला है वो अनवरत चलता रहेगा। तो ऐसे में अयोध्या नगरी की स्वच्छता, साथ साथ में वातावरण, क्योंकि गाड़ियों का जो चलन है वो बढ़ जाएगा, तो उस पर क्या कुछ आप लोगों की तरफ से बड़ा एक्शन लिया जा रहा है ताकि अयोध्या स्वच्छ, सुंदर और जैसी है वैसी बनी रहे और साथ में श्रद्धालु भी दर्शन करने के लिए आते रहें?
देखिए, अयोध्या मोदी जी की भी अयोध्या वासियों से अपील है और कि सुंदर बनाने का काम तो सरकार कर रही है, निर्माण करने का काम, लेकिन स्वच्छता का ध्यान स्थानीय लोगों को भी करना चाहिए। तो हम सब लोग भी स्थानीय लोगों से अपील कर रहे हैं और मिल करके हम लोग भविष्य में स्वच्छता को भी करने का काम करेंगे। और जहाँ तक अयोध्या का स्वरूप है भी, वह और विस्तार उसका होने वाला। कुल मिलाकर के हम कह सकते हैं कि चौरासी कोसी जो परिक्रमा, यह अयोध्या का बड़ा स्वरूप भविष्य में होगा और उसी दृष्टि से अयोध्या का धीरे धीरे विकास हो रहा है। चूँकि निर्माण का काम एक दिन में संभव नहीं, उसमें बहुत समय लगता है, इसलिए कई बड़ी बड़ी परियोजनाएं अभी पाइपलाइन में हैं जो शीघ्र ही स्वीकृत हो जाएंगी। लेकिन कुल मिलाकर के अभी तीन चार साल पाँच साल लगेगा पूरे अयोध्या का स्वरूप बदलने में। आज अयोध्या देखने के बाद मन गदगद हो जाता है कि हमारे प्रभु श्री राम की नगरी सज रही है, संवर रही है। स्वाभाविक रूप से सभी राम भक्तों को अच्छा लगेगा और हम लोग तो चूंकि यहाँ के निवासी भी हैं और शुरू से इस काम में लगे हुए हैं, तो इसलिए हम लोगों तो मने कितनी खुशी होगी इसकी आपको हम बता नहीं सकते, ना उसकी कल्पना की जा सकती है।
सर एक सवाल रह गया था, तो ये बस जानना चाहेंगे कि बीच में आपने पीएमओ को चिट्ठी लिखी थी ज़मीनों को लेकर के, कुछ प्रॉपर्टीज़ को लेकर आपकी तरफ से एक चिट्ठी गई थी, क्या है वो चिट्ठी और वो जो मुद्दा था जिसको लेकर के आपने चिट्ठी लिखी थी वो कहाँ तक आगे बढ़ा, ये बस बता दीजिए।
हमने जो पत्र लिखा था वह नजूल की जो सरकारी जमीन होती उसके संबंध में लिखा था। हमने इसलिए भी लिखा था उसको कि कुछ लोग प्रॉपर्टी डीलर जो हैं उस नजूल की ज़मीन को अपनी ज़मीन बनाकर बेच देंगे और जीवन भर की कमाई जो लोग खरीद करके दो बिस्सा चार बिस्सा अपना मकान बनाएंगे और भविष्य में कोई अगर सुप्रीम कोर्ट चला गया, हाई कोर्ट चला गया और उनको वह ज़मीन फिर छोड़ना पड़ा तो वह परिवार जो है बर्बाद हो जाएगा। इसलिए सरकारी जितनी ज़मीन है वह चिन्हित हो जाए, अगर किसी ने उसमें हेरा फेरी की है तो वह ठीक हो जाए और उस पर सरकार की जो बहुत सारी योजनाएं हैं, सौंदर्यीकरण की, उद्यान बनाने की, वो सारी बहुत सारी और चीज़ों चीज़ें बनाने, पार्किंग बनाने की, वह सारी चीज़ें वहाँ पर आसानी से बन सकें। यह जो है उस पर वो पत्रावली मिल भी गई है जो पुरानी नजूल की है, और वह जितनी ज़मीनें हैं अगर उसमें कोई हेरा फेरी हुई है तो उसको दुरुस्त करने का काम प्रशासन कर रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए सर। तो बस वो अलौकिक क्षण जिसका इंतज़ार लंबे अरसे से भारतवासी, अयोध्यावासी कर रहे थे, बस उसमें कुछ दिन और ही हैं। 22 जनवरी को रामलला का प्राण प्रतिष्ठा प्राण प्रतिष्ठा होगी, जिसका इंतज़ार लंबे समय से किया जा रहा था और उसके बाद लोग यहाँ पर रामलला के दर्शन करने के लिए, इस अलौकिक अलौकिक क्षण के दर्शन करने के लिए अयोध्या रामनगरी आ पाएंगे। कैमरा पर्सन राजेश कुमार के साथ मैं मेघा उपाध्याय, ABP NEWS, अयोध्या, उत्तर प्रदेश।